नमस्कार दोस्तों आवो आजे हैंद कटर नी खास विशेश्ताओ अने पाट्स विशे बात करिये तमें जोई शको छो ए प्रमाने आ हैंद कटर छे बीजी बाजू थी जुवो हैंद कटर नू वजन 2.8 किलोग्राम छे जेना थी तमने लामबा समय सुधी काम करवामा मदद मले छे पावर केबल लगभग 2.5 मिटर लंबो छे जेना थी तमने लामबा एक्स्टेंशन वाडा काम करवामा सरता रहे छे हैंदल ग्रिप इंसुलेटेड छे अहिया एक ओन अने ओफ बटन छे जेनो वपराश काम करती वक्ते करवामा आवे छे तमे जोई शको छो ए प्रमाणे अहिया एक ब्लेद गार्द छे जे तमारा माटे सुरक्षित रिते काम करवू सरण बनावे छे आखी बोडी अने टूल साथे 20 प्लेट आ बधु पावदर कोटेद होई छे आ कट्टिंग देथ सकेल छे जेना थी इच्छा प्रमाणे लंबाई अनुसार सेट करी शकाय छे कट्टिंग ब्लेद लगभग 4 इंचेस नी अने कट्टिंग देथ 40 मिलिमीटर नी छे रिंग स्पैनर अने हेक्स की वड़े तमे ब्लेद ने सररता थी अंदर फिट करी शकोचो सेफ्टी ग्लास ग्लॉव्ज अने योग्य कपडा पहरी ने काम करवू ब्लेद लगावता पहला सुनिश्चित करो के हैंद कटर अन्पलग्द छे मटीरियल माटे योग्य कट्टिंग ब्लेद पसंद करो रेंच नो उप्योग करी ने ब्लेद नट धिलू करो आरबर न चिन्हों ने जोई ने ब्लेद ने गोठो सुरक्षित रिते ब्लेद नट ने रेंच थी कसी लो देथ कंट्रोल नोब ना वप्राश थी कट्टिंग देथ सेट करो हैंदल ने मजबूती साथे पकड़ों अने कटर ने मटीरियल पर मुको हैंद कटर ने योग्य पावर सोर्स मा प्लगिन करो एक सर्खा दबाव साथे कटर ने कट्टिंग लाइन साथे गाईद करो ब्लेद ने काम करवा दो वधू पढ़ता प्रेशर ने तारो स्थिर गती जारवी राखो अने मार्ग ने पकड़ी राखो कटर में रोकवा माटे ट्रिगर स्विच ने छोड़ी दो पावर सोर्स की हैंद कटर में अन्पलग करो नियमित सफाई गंदगी साफ करवा माटे अने स्मूर ओपरेशन माटे ब्लेद अने हैंदल ने साफ करो ब्लेद बदलवी सारी कटिंग जारवी राखवा मेट जयारे ब्लेद शुष्क अथवा खंडित थाय त्यारे एने बदली नाखो लुब्रिकेशन समय समय पर ब्लेद नी कार्यक्षम्ता ने स्मूर बनावी राखवा माटे लुब्रिकेंट लगावो स्टोरेज हैंड कटर ने भेज अने उच्च तापमान थी दूर राखो अने सुरक्षित जग्या एमुको सुरक्षा नी चकासनी दरेक वप्राश पहला सुनिश्चित करो ने ब्लेद नू लोकिंग काम करी रह्यू छे अने ब्लेद ने योग्या पद्धती वड़े लोक करीने मुक्यू छे हैंडल नी चकासनी करो हैंडल मा चिकास अत्वा नुक्सान जेवा लक्षणों नी चकासनी करो अने जरूरत पड़े तो तूल बदली दो हैंडल नाओ हैंडल न metros पलneys लो